भारत के यशशवी परधान मंत्री श्री नरेंदर मोदी के कार्य कुशल के नेतृत्व में, देश का इंफ्रास्ट्रक्चर नई बुलंदियों को छू रहा है。 भारत के ट्रांस्पोर्ट मंत्री श्री नितिन गडकरी जी के मंत्राले दवारा भारत में एक नई टेकनोलोजी का आगमन होने जा रहा है। यूरेशन कंपनी स्काइवे टेकनोलोजी भारत में दिल्ली से अमरित्षर के लिए हाई स्काइबोस लगाने की योजना बना रही है। जिसकी स्पीड लगभग 600 किलोमीटर प्रति घंटा होगा। दिल्ली से अमरित्षर केवल 40 मिनट में यात्रा संभव हो जाएगी जिससे आम लोगों के लिए समय की बचन होगा। Skyway Technology का भारत में आने से पहले दुबई शार जहां में जल्द ही चलने वाली है। यह एक ऐसी नई परियोजना है जिससे वातावरन को कोई हानी नहीं होने वाली है। इसकी लागत भी मेट्रो से काफी कम है जिसके चलते यह Technology हर देश में चलने वाली है। आने जिसके स्टेश में वाली है। और जही जहार जहार जोगार प्रविश के विगूजिग गोगा पुर्ट को आप रेले हैं आप मेद दोग भाव प्रशम प्रवाइशन बिल्स प्रट जाश्य। and I feel that this can be a good and appropriate technology for the country with those who have maximum population and this should be cost effective, safe security is also one of the most important thing where we need to concentrate on that and also the cost effective. I give my all best wishes to the innovator who has taken a new initiative for making this new technology and which can be useful for the world. Thank you. Sir, National Capital is just a distance between two hours. By road, by air. अगर तो यहां से आप अगर वो देदोगे हमें 600 km वाली जो कैपसूल आपने दिखाया है अगर वो मिल जाएगा हमें तो हम बाई एयर और उसको क्या बोलेंगे मुझे नहीं पता कि कि हमारा रास्ता 35 मिन्ट केई है, यहां से भी 35 मिन्ट दिलिया है और मुहाली से भी 35 मिन्ट ही दिलिया है बुलिट रेंधीं, बुलिट बस, बुलिट बस है वो तो बुलिट की तरह 600 km की स्पीड पे तो आम तोर पे आरो प्लिन चलते हैं अलस्त विडियू झाल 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 झाल